अगर किसी को मसल पेन हो रहा है, मासपेशी का दर्द हो रहा है, बार-बार दर्द हो रहा है, बार-बार मसल पेन की प्रॉब्लम हो रही है, तो क्या-क्या चीजे वो कर सकते हैं, जिससे उनको मसल पेन में फाइदा मिले, और कौन-कौन से चीजे वो खा सकते हैं, जिनके से मुसल पेन में फाइदा मिले आज इस टॉपिक को डिसकस करेंगे काफी लोग मुसल पेन की प्रॉब्लम से पीडित रहते हैं इंफाक्ट काइडियोजी ओपीडी में आने वाले हमारे 70-80% पेशिंस जिनको मुसल पेन का प्रॉब्लम रहता है वो परिशान इसलिए रहते हैं कि सब करें क्या खाये क्या मुसल पेन हो रहा है साल बड़ से हो रहा है अब क्या करना चाहिए अब हमें कैसे मैनेज करना चाहिए आपको मुसल पेन होते जा रहा है अब पेन के लिए आप खाते है तो खाली आपको कुछ रहत मिलती है पर किड में सूजन हो सकती है तो उसमें क्या-क्या चीज़ों से आपको मदद मिलेगी आज इस बारे में discussion करेंगे सबसे important चीज़ है कि rest करें जबकि आपको पेन अगर हो रहा है जब भी आपको किसी particular muscle में अगर आपको significant pain या दर्द होता है तो फिर आपको rest करना चाहिए वो particular muscle को आपको rest करना पड़ेगा नहीं तो वो particular muscle को आप बार-बार अगर उसको strain करोगे बार-बार उसको movement करोगे बार-बार उसको हिलाओगे डूलाओगे तो आपको परेशानी होगी बाद में आपको वो muscle का सूजन बढ़ते जाएगा जितना जादा muscle में एक बार अगर strain आगया तो muscle stiff हो जाती है उसके mass पेशी खिच जाती है वैसे case में अगर आप उसको बार-बार हिलाएंगे बार-बार उसको movement करेंगे तो वो खिचाओ और बढ़ता जाएगा और बढ़ता जाएगा तो फिर फाइनली patient को muscle में बहुत जादा सूजन बढ़ जाएगी जिसकी बढ़ते से problems आने का chance और जादा बढ़ जाएगा तो आपको muscle को rest देना है आतर कंटे में आपको बरफ लगाना चाहिए जिससे सूजन कम होगी उसके बाद आप उसको change करके उसको आपको गरम से सिकाई करना है या गरम पानी से सिकाई करना है या hot water bags use करना है जिससे कि उसमें healing or inflammation better होगा, laxation muscle का better होगा muscle spasm कम होगे यानि शिरुवाती तीन दिन में आपको बरफ लगाना है उसके बाद आपको उसको गरम पानी से सिकाई करना है उससे सूजन और pain comparatively कम होगा muscle का pain के लिए ये काफी common लोग करते पर इसमें हाँ थोड़ा इतियात बरतने की जरूरत है बहुत ज्यादा over aggressive मत करिये नहीं तो muscle में आपको बहुत excessive heat या बहुत excessive cold की वज़े से damage या sowness बढ़ भी सकता है उससे skin जल जाए वैसा भी हो सकता है तो थोड़ा सा ध्यान से करें proper temperature का ध्यान रखे करें तो अच्छा है अगर किसी physiotherapist की मदद ले उनसे guidance ले तो ज़्याद आच्छा है तो आपको ज़्याद अच्छी तरह से बताएंगे कैसे उसको manage करना है कई पर वो लोग ultra sound से सिखाई भी physiotherapy बताते है उसकी specific machine रहती है उनके पास उससे वो area में अगर ultra sound beam से वो उसकी सिखाई करते तो सूजन थोड़ी कम हो जाती और आपको pain थोड़ा कम हो जाता है inflammation कम हो जाता है आपको जल्दी रहत मिलती है next है कि उस particular area की stretching करी हलके से बहुत ज़्यादा tensious खीचतान मत करी उसके साथ नहीं तो pain बढ़ जाएगा आपकी injury बढ़ जाएगी problem बढ़ जाएगी अगर आप उसको हलके भाव से stretch करें हलके आच से stretch करें उस area को थोड़ा सा muscle को relaxation उसमें मिलेगा इसमें भी आप physiotherapist की मदद ले सकते हैं अगर आप उसको खुद प्रॉपर ली नहीं कर पा रहे तो physiotherapist की मदद लीजे वो आपको proper way में guide करेंगी कैसे इसक तो movement करना है और उनके guidance में करें तो खिचाओ तना होने का chance competitively कम होगा अगर physiotherapist की सेवा अवेलेबल नहीं है तो घर पर भी कर सकते हैं लेकिन वो उतना effective या उतना accurate नहीं हो पाएगा जितना आप physiotherapist की guidance में करें तो ज्यादा अच्छा results आपको मिलेंगे नेक्स्ट है massage करिए कोई भी चीज़ को अगर आपको muscle pain or stiffness हो रही है तो हलके हाथ से या हलके oils massage oils आते हैं उससे अप हलके हाथ से उसको malish करिए या किसी से करवा सकते तो उसका muscle का tension कम होगा muscle relaxation होगी healing थोड़ी better होगी नेक्स्ट है कि आपको pain killer भी कुछ समय के लिए लेना चाहिए pain killer लेने का purpose यह है कि muscle के spasm और pain को कुछ हट तक relief कर देता है तो muscle की surgeon चली जाती नहीं तो क्या होता है कि आप pain killers को avoid करते हैं कि pain killers मुझे नहीं लेना है उसके चक्कर में फिर क्या है वह area में बिल्कुल stiffness और soreness बनी रहती है फिर हलका सा खिचा होता है फिर pain हो जाता है फिर हलका सा तना होता है फिर pain हो जाता है और surgeon बढ़ती चली जाती एक vicious cycle बन जाता है pain होता है और खिचा होता है तना होता है और फिर आप movement करते हैं तो और उसमें surgeon बढ़ जाती है तो एक बार उस cycle को तोड़ना पड़ेगा, उस cycle को तोड़ने के लिए या तो steroids लेके या पेंकिलर्स लेके, जैसे कि paracetamol है, जैसे कि aciclofen है, naproxen, ibuprofen है, यह सब चीजों को लेकि आप pain और estrogen को कम करिए, उसके बाद आपको थोड़ा सा exercise और बाकी चीजों से ज्यादा का anti-inflammatory action उतना अच्छा नहीं है, next है topical treatment याने massage करने के लिए ointments या cream यूज कर सकते हैं, इसमें menthol और capsicin यूज कर सकते हैं, इसमें counter irritant physiology रहती है, कि वो skin पर लगाने से skin पर irritation करता है, जिसकी बज़े से nerve fibers का sensation है, वो muscle पर से divert होके, muscle का ध्यान, muscle से divert होके, nerve fibers का ध्यान ज और कुछ हद तक यह आपको relief भी करता है, यह permanent therapy नहीं है, लेकिन आपको इससे कुछ हद तक counter irritant system से कुछ हद तक muscle pain या sourness में रहत मिलती है, next है hydration रखिए, बहुत ज़्यादा पानी पीजे, जब भी आपको अगर muscle pain का problem होता है, तो body hydrated रखिए, जब भी कोई body dehydrated होगी, तो आप पानी ज़्यादा पियोगे तो वो आपको problem comparatively थोड़ी कम होगी, next है exercise कीजे, regular basis पे आप exercise करेंगे तो आपको injuries comparatively कम होगी, जब भी आप exercise करेंगे तो धीरे-धीरे start करेंगे और उसको बढ़ाइए, अगर आप regular basis पे इसको exercise नहीं कर सकते तो आप muscle injury होने का, pain होने का ज़्यादा होगा, कई लोग का ऐसा रहता है कि वो suddenly शैमेना में एक बार exercise करते हैं, पार चड़के आ जाते हैं, उसके बाद फिर 10 दिन तक बिस्तर पर पढ़े रहते हैं, muscle pain के साथ, उस समय सूजन या सोर्मेस ज़्यादा होगी अगर आप sudden spurts मे exercise करेंगे, आप regular basis पे उस करेंगे, अगर आप बैठने के टाइम, या कुछ काम करने के टाइम, या work करने के टाइम, या laptop पे बैठने के टाइम, कुछ भी अगर surgical job भी कर रहा है, तो पीट का proper posture अगर maintain करते हैं, गले का proper posture maintain करते हैं, तो आपको pains या पीट का दर comparatively कम होगा, आपको problems होने का chance comparatively थोड मिलेगी, लंबे से मैं था कि या lifetime in medicines को नहीं ले सकते हैं, obviously क्योंकि side effects है, पर आपको थोड़े से में तक ले तो जाद आच्छा है, last में bonus की तरह, आपको bonus tips देता हूं कि कौन-कौन से foodstuffs हैं, जो आपको pain में मदद करेंगे, अगर आपको pain हो रहा है, तो इस foodstuffs की list को यह सारे antioxidants होते हैं, जो आपके muscle की healing और recovery को improve करते हैं, next है हरी साग सबजी, हरी साग सबजी में vitamins और minerals होते हैं, जो की muscle pain और recovery में मदद करते हैं, next है nuts और seeds, खासकर अगर almonds याने बदाब और pumpkin याने कद्दू के seeds को आप लेते, तो इसमें vitamin E जादा होता, जो आपके muscle pain और inflammation मे मदद करता है, next है ginger याने अध्रग, इसमें anti-inflammatory property होती है, जो muscles के oxygen को कम करती है, और इसको आप खाने के साथ ले सकते हैं, चाय में ले सकते हैं, अलग-अलग forms में ले सकते हैं, तो आपका muscle pain कुछ अप्त जिससे कम हो जाएगा, next है healthy, इसमें curcumin होता है, turmeric में, जो एक anti-inflammatory property होता है, इससे muscle pain comparatively कम हो जाता है, oxygen भी थोड़ी कम हो जाती है, next है pineapple, pineapple में bromelain करके enzyme होता है, जो कि muscle pain और recovery में मदद करता है, और healing को improve करता है, inflammation को कम करता है, muscle rate problems को better करता है, next है eggs, eggs अगर आप इस टाइम पे ज़्यादा लेते हो muscle pain वाले patient में, तो आप उसमें protein content अच्छा मदद करता है, ज्यादा मातरा में protein लीजे, fatty food और oily food और junk food कम लीजे, ज्यादा मातरा में protein लीजे, egg लीजे, तो आपको लिए ज्यादा अच्छा है, next है quinoa या quinoa, इसमें complex carbohydrate होता है, इसमें अगर प्रोटीन होते है, जो कि muscle recovery और repair में help करता है, तो अगर आपको muscle pain या इस इसको suit करता है, तो try कर सकता है, next है, hydrated रही है, पानी जादा पीजे जैसा कि मैंने बोला, अगर आप दिन बर में 3-4 लेटर पानी पीते हैं, तो आपका muscle pain का problems और cramps का problem कुछ हद तक कम हो जाएगा, यह सारी चीजों को आप एक balance diet में incorporate करेंगे, तो आपको muscle pain का problem कुछ हद कम हो जाएगा, तो आज के topic में हमने बात की कौन कौशी चीज़े हो और tips को follow करने से muscle pain का problem कुछ हद तक आपको कम मिलेगा, यह इस topic को संबंदित, आपके कोई comments, queries, suggestions है, कोई और topics पर आप चाहते हैं, वीडियो बनाए, कोई patient related queries है, तो नीचे comment section में उनके बारें बताए, ह ऐसा करने से channel को continue करने के लिए हमे motivation और inspiration मिलती है, और जब भी हम कोई नया content upload करते हैं, तो उसका notification आपको तुरंत मिल जाता है, जब भी हम को YouTube live sessions भी करते हैं, तो आपको notification तुरंत मिल जाता है, चुरे को मारे channel पर content ढूणने में दिक्कत होती है, कि specific इस बिमादी के लिए content कहां से लेके आएं, वो इतने हजारों वीडियोज में कहां डूढ़ें, तो उनके लिए regular basis पे हम YouTube Shorts upload कर रहे हैं, जिसमें सारे topics का हम आपको brief summary देते हैं, उसमें सारे topics का आप जिस particular topic पर आपको चाहिए, specific playlist पे जाएए, तो आप BP, sugar, cholesterol, heart attack, heart failure, जो प्लेलिस बने हुए, उस पे जाएए, तो आपको ज़्यादा relevant content मिलेगा, ढूढ़ना नहीं पड़ेगा, और regular basis पे हम YouTube Shorts पी upload कर रहे हैं, उन लोगों के लिए जिन लोग को बहुत ज़्यादा detail में content नहीं जाएए, वो बोलता है कि समों को short पे बता दीजे, तो उनके लिए सारे topics का brief summary हम आपक tips मिलते रेंगी, thank you.